गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए तैयारियों ने जोर पकड़ लिया है। ऐसे में आज सत्ताधारी बीजेपी ने भी अपने उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है। अपनी पहली सूची में बीजेपी ने 160 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया है। तो पहली सूची से किन दिग्गजों के नाम रहे गायब और किसे मिली जगह, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। गुजरात की एक विधानसभा सीटों के लिए दो चरणों में चुनाव होना है। एक और पाँच दिसंबर को होने वाले चुनाव ने राज्य का सियासी पारा गरमा दिया है, जहां आम आदमी पार्टी और कांग्रेस सिलसिलेवार अपने उम्मीदवारों के नाम की लिस्ट जारी कर रहे हैं, तो वहीं राज्य में एंटी इनकम्बेंसी से जूझ रही सत्ताधारी पार्टी ने काफी मंथन के बाद 160 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया, जिसमें से पहले चरण के नवासी में से चौरासी तो वहीं दूसरे चरण के तिरानवे में से छिहत्तर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया गया है। ऐसे में उम्मीदवार जहां टिकट मिलने पर खुशी मना रहे हैं, तो वहीं बीजेपी के उस खेमे में उदासी और नाराजगी है जिन्हें टिकट नहीं दिया गया है, जो आने वाले समय में बीजेपी की मुश्किलें भी बढ़ा सकती है। हालांकि अभी तक सिर्फ एक ही सूची जारी की गई है, लेकिन इस पहली ही सूची से कई दिग्गजों के नाम गायब होने ने बीजेपी के अंदर मची खलबली के संकेत दे दिए हैं। बीजेपी की पहली सूची में कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुए पाटीदार नेता हार्दिक पटेल और वीरमगाम विधानसभा सीट से टिकट दिया गया है। इसके अलावा जामनगर उत्तर से क्रिकेटर रविंद्र जडेजा की पत्नी रिवाबा जडेजा को टिकट दिया है। खास बात यह है कि बीजेपी ने अपनी पहली सूची में सात ऐसे लोगों को टिकट दिया है जो कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुए हैं, जबकि अपने कई दिग्गजों के टिकट काट दिए हैं, जिससे बीजेपी में असंतोष पैदा होने की उम्मीद है। इसके अलावा कई दिग्गज अभी लटके हुए हैं जिनके नाम पर मोहर नहीं लगी है। इसके साथ ही बीजेपी ने गुजरात में उनहत्तर सिटिंग विधायकों के टिकट को रिपीट किया है, यानी इन्हें दोबारा चुनाव लड़ने का मौका मिला है। वहीं अड़तीस विधायकों के टिकट काट दिए गए हैं और 160 उम्मीदवारों की पहली सूची में से अड़तीस नए चेहरों को मौका दिया गया है। इतना ही नहीं, लिस्ट जारी होने से पहले ही बीजेपी के अंदर मची खलबली का संकेत पूर्व सीएम के चुनाव न लड़ने के ऐलान ने दे दिया था। दरअसल लिस्ट जारी होने से एक दिन पहले ही पूर्व सीएम Vijay Rupani और पूर्व डिप्टी सीएम नितिन पटेल ने इलेक्शन नहीं लड़ने का ऐलान कर दिया था। रूपाणी सरकार के कुल आठ मंत्रियों ने चुनाव नहीं लड़ने का ऐलान किया था। ये इस बात का संकेत है कि गुजरात चुनाव से एक साल पहले Vijay Rupani के हाथ से सत्ता की कमान लेने से रूपाणी खेमा खुश नहीं है, इसलिए उन्होंने चुनाव से दूरी बनाई है। इसके अलावा राजनीतिक जानकारों का ये भी कहना है कि इन लोगों ने आलाकमान के दबाव में चुनाव लड़ने से मना किया है। अब सच्चाई जो भी हो, लेकिन दिग्गजों का नाम लिस्ट में ना होना बीजेपी के अंदर मची खलबली के संकेत दे रहा है। dblive ki report.